हेलो स्टूडेंट, जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा था, जो आपसे रिलेटेड कोई भी अपडेट हो या फिर आप सभी स्टूडेंट की कोई भी प्रॉब्लम जिसका सोल्यूशन अगर आप लोगों को कॉलेज स्टाफ के थ्रू या फिर अगर आपके एफर्ट से नहीं पता चलता है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram group का लिंक और साथ साथ पर्सनल WhatsApp नंबर भी डला है, जहां आप सभी स्टूडेंट अपनी सारी प्रॉब्लम, या वो आपके एग्जाम से रिलेटेड हो, आपके पेपर पैटर्न से रिलेटेड हो, आपके रिजल्ट से रिलेटेड हो, या कोई और भी प्रॉब्लम आप सभी स्टूडेंट तक आती है, तो आप सभी स्टूडेंट से मेरा पर्सनली रिक्वेस्ट है आप मेरे से शेयर करें और उससे रिलेटेड जो भी जेन्युइन सोल्यूशन होगा जैसा भी तक मैं रखता आया हूँ आगे भी आप सभी स्टूडेंट तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा। और जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा पिछले कई सारे वीडियो में मैंने आपको एग्ज़ाम के लेवल को लेके जो '2nd Semester का आपकी बार का जो पेपर है वो सभी बच्चों को मैं स्टार्टिंग से बता रहा हूँ मॉडरेट टू डिफिकल्ट जाएगा। और स्पेशली जो दो, दो आपके सब्जेक्ट है, एक आपका अप्लाइड फिजिक्स और एक आपका अप्लाइड मैथ, इसका जो लेवल है वो कुछ ज़्यादा ही हार्ड होने वाला है। जो मैं शुरुआत से आप लोग देख रहे हो स्टार्टिंग से बता रहा हूँ। आप लोगों ने देखा होगा '1st Semester के जब पेपर थे, आप किसी भी सब्जेक्ट की बात करो, अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट की बात करो, मैथ की बात करो, इंग्लिश का पेपर था या फिर जो भी आप लोगों ने पेपर दिया है, जितना मेरे से रहा था लास्ट टाइम पेपर से एक दिन पहले भी मैंने आप लोगों का बहुत हेल्प किया और जो क्वेश्चन बताया उससे बाहर कुछ नहीं आया। लेकिन जो '2nd Semester है इसमें सबसे पहले तो प्रेशर ये है, आपके पास बहुत सारे सब्जेक्ट है, कई बच्चों को पता भी होगा मिनिमम तो छः से सात सब्जेक्ट है सभी ब्रांचेज में, एक दो ब्रांच को छोड़ के। तो उससे रिलेटेड मेरे से जितना हो सका बेटा, जैसे मैंने ग्रुप में, मेरे दो ग्रुप मैंने बनाए थे, दोनों ग्रुप में अभी तक जितना नोट्स हो सका, जैसे एक में लगभग पचास के करीब स्टूडेंट थे और दूसरे में लगभग साठ के करीब स्टूडेंट थे, जितना मेरे से हो सका जो भी नोट्स मैंने आप लोगों के लिए प्रोवाइड किया और I hope कई बच्चे उस नोट्स से पढ़ भी रहे होंगे। तो आज के वीडियो में जो अब जो है अपना जो Target Batch जो आ रहा है, जो सिर्फ '2nd Semester वाले स्टूडेंट के लिए और '2nd Semester में सभी ब्रांच के लिए, और जो भी ब्रांच के बच्चे, जैसे आप सिविल है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, कंप्यूटर साइंस है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, ये जो भी आपके ब्रांचेज है, अगर आपके ब्रांच में तीन सब्जेक्ट सर बता रहे हैं, याद रखना, एक आपका अप्लाइड मैथ, दूसरा आपका अप्लाइड फिजिक्स, तीसरा आपका सर ने एक है आपका हाँ अप्लाइड मैकेनिक्स। और ये जो तीन सब्जेक्ट में, जैसे अप्लाइड फिजिक्स और अप्लाइड मैथ, ये दोनों तो आप में होंगे ही होंगे जहाँ तक मुझे लग रहा है, और बहुत सारे ऐसे ब्रांच भी है जिसमें अप्लाइड मैकेनिक्स भी है। तो अगर आपके ब्रा-, आपके सिलेबस में अप्लाइड फिजिक्स, अप्लाइड मैथ और अगर बेटा अप्लाइड मैकेनिक्स है, तो आप सभी बच्चों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो आप इस क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो और बहुत ज़्यादा चार्जेस मैं नहीं लेता। आप लोग पहले इस वीडियो को कंप्लीटली देखिएगा, आपको सारे कॉन्सेप्ट पता चल जाएंगे। अब रही बात जो बच्चे क्लास ज्वाइन करेंगे, सर क्या आप यही तीनों सब्जेक्ट पढ़ाओगे और, और जो सब्जेक्ट रह गए उनका क्या? तो बेटा वो एग्जाम के टाइम में, जैसे मान लो जो भी आपके एग्जाम है और जो पेपर और भी, जैसे मान लीजिए कोई बच्चा कहता है सर कंस्ट्रक्शन मटेरियल हो गया, केमिस्ट्री हो गया, तो उसके मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा। अगर मेरे से रहा तो मैं आप लोगों का क्लास भी ले लूंगा ताकि भाई पासिंग मार्क्स आ जाए। लेकिन ये तीनों सब्जेक्ट के लिए बैच वही स्टूडेंट ज्वाइन करे जिनकी बिल्कुल भी तैयारी नहीं है। अगर तैयारी है तो मॉडरेट लेवल तक है, आपको ये लगता है जो सर कहीं ऐसा ना हो जाए कंपार्टमेंट आ जाए ये वो। और Target Batch में मैं बस वही करवाऊंगा जो आपके पेपर में पूछा जाएगा। मतलब क्या है, थर्टी परसेंट नॉलेज की बात और सेवेंटी परसेंट एग्जाम की बात होगी, याद रखिएगा। अगर रेगुलर बैच में जो बच्चे ज्वाइन होते हैं उनके लिए सेवेंटी नॉलेज रहता है, थर्टी परसेंट एग्जाम रहता है। लेकिन ये बैच जो होता है Target Batch, ये कंप्लीटली डिपेंड करता है बेटा आपके पेपर को लेके, मतलब इसमें सिर्फ वही बताऊंगा जो आपके पेपर में आएगा। तो मेरा कहना यह है जो सर '2nd Semester batch है बेटा, ये ऑल स्ट्रीम के लिए, ब्रांचेस के लिए, अगर आपके ब्रांच में ये तीनों सब्जेक्ट है तो आप इस क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन रहा सर क्लासेस सब्जेक्ट, सर ने बता दिया अप्लाइड मैथ, अप्लाइड फिजिक्स और एक है बेटा अप्लाइड मैकेनिक्स, ये तीनों आपके हार्ड पेपर होने वाले, इन्हीं तीनों के लेक्चर लगेंगे। और थर्ड रहा सर क्लासेस टाइमिंग, मैं आपको बता देता हूँ क्लासेस की जो टाइमिंग रहेगी बेटा इवनिंग के साढ़े छः बजे के बाद, क्योंकि आप लोग कॉलेज जाते हो, मुझे पता है पाँच बजे तो आपकी कॉलेज की छुट्टी होती है, पाँच से छः आई होप आप लोग सवा छः बजे तक घर आ जाते हो। तो जब भी क्लासेस होगी बेटा वो आपके साढ़े छः बजे के बाद होगी और वो शेड्यूल आपको ग्रुप में मिल जाएगा जो कितने बजे से आपकी क्लासेस है। पर डे आपकी एक क्लासेस लगा करेगी और एग्जाम से पहले आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट मिलेगा और साथ साथ एक रिवीजन भी करवा दूंगा ताकि आपके अच्छे मार्क्स आ सके। नेक्स्ट क्वेश्चन कई बच्चों के है सर क्लासेज स्टार्टिंग डेट क्या है। बेटा मैं आपको बता देना चाहता हूं आप लोगों की क्लासेज चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो जाएगी, मतलब आज से आप चौदह से पहले पहले एडमिशन ले लीजिएगा। लास्ट डेट का वेट मत किया करो मेरे पास, पिछले सेमेस्टर भी जो आपका '2nd Semester का बैच जो था मैं स्टार्टिंग से लाता हूँ, कई बच्चों के मैंने फीस भी रिटर्न करने पड़ गए। भाई अब ये थोड़ी न, अब जितना हो सके उतना ही पढ़ा, वैसे तो है नहीं भाई सबका एडमिशन लेते जाओ पैसे के चक्कर में, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। लास्ट है sir charges of complete courses. देखो बेटा अगर आप ये तीनों सब्जेक्ट और प्लस में जो भी आपके इंपॉर्टेंट अदर क्वेश्चन हो गया, प्लस नोट्स हो गया, प्लस में पीवाईक्यू हो गया, इन सब के लिए आपके पास सिर्फ चार्जेस बेटा मैंने रखा है बारह सौ निन्यानवे रुपये। अब बताओ इससे कम चार्जेस में मैं क्या प्रोवाइड कर सकता हूँ, आप खुद बताइए। यही चार्जेस में applied math, applied physics, applied sir ने बताया अप्लाइड मैकेनिक्स, इन तीनों के कंबाइंड क्लासेस। जैसे मान लो कोई बच्चा है जिसको अप्लाइड मैथ और अप्लाइड फिजिक्स ही पढ़ना है तभी बेटा आपको बारह सौ निन्यानवे रुपये ही पे करनी होंगी। ये पर सब्जेक्ट का नहीं बता रहे हैं, ये सर ये सब कुछ का बता रहे हैं। जैसे मान लो अगर कोई बच्चा है जिसको सिर्फ अप्लाइड मैकेनिक्स पढ़ना है तभी बेटा आपको बारह सौ निन्यानवे देने होंगे, या आप ये तीनों सब्जेक्ट पढ़ो तभी भी बारह सौ निन्यानवे ही पे करने हैं, या एक सब्जेक्ट पढ़ते हो तभी भी बारह सौ निन्यानवे रुपये ही पे करने हैं। तो समझ लीजिए भाई सारे ब-, ब-, सब्जेक्ट पढ़ेंगे सर, अप्लाइड मैथ भी पढ़ो, अप्लाइड फिजिक्स भी पढ़े, अप्लाइड के मैकेनिक्स भी पढ़े, तो भाई तीनों के सिर्फ कितने देने हैं बारह सौ निन्यानवे रुपये ही। आपको स्टूडेंट है जिसकी सिर्फ अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकेंड में कंपार्टमेंट है, कई बहुत बच्चे होंगे सर मुझे पढ़ना है तो बाबू बारह सौ निन्यानवे रुपये, या तू एक पढ़ लिए सब पढ़ लिए, क्या दिक्कत है। बारह सौ निन्यानवे रुपये में जब सर सारे पढ़ा रहे हो तो फिर एक सब्जेक्ट क्यों पढ़ना, सब पढ़ लीजिएगा। और जो अदर सब्जेक्ट रहे बेटा उसके मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा। अब रही बात सर अगर हम बैच ज्वाइन कर लेते हैं हमें क्या सब प्रोवाइड किया जाएगा। सबसे पहले बेटा नोट्स, नोट्स के बाद आपकी लाइव क्लासेस, लाइव क्लासेस के बाद सर ने बताया पहले नोट्स हो गया, नोट्स के बाद लाइव क्लासेस, प्लस में बेटा जो भी आपके पीवाईक्यू होंगे, पीवाईक्यू मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सिर्फ तीन साल के सॉल्व करवाऊंगा, उससे ज़्यादा नहीं। और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो सर आपको एग्जाम से एक दिन पहले बताते हैं वो आपको दस दिन पहले बताया जाएगा और उससे बाहर कुछ पेपर नहीं आने वाला। अब इससे ज़्यादा मैं आपसे बिना मतलब की बातें कर दूं एडमिशन लेने के लिए तो वो चीज़ें बाबू मेरे को कभी पसंद नहीं आया। अगर आपको लेना है तो मोस्ट वेलकम, नहीं लेना तब भी बेटा मोस्ट वेलकम, ऐसी वाली कोई बात नहीं है जो भाई हाँ गलत बातें बोल के मैं तुम्हें क्वेश्चन ला के दे दूंगा ये वो, वो चीज़ें नहीं है। जितना मेरे से होगा मैं करूँगा, जैसे मैंने आपको फर्स्ट सेमेस्टर में किया उससे।
पचास गुना अच्छा यहाँ पे मिलने वाला है। अब बात की जाए सर ज्वाइनिंग प्रोसेस क्या है। देखो बेटा ज्वाइनिंग प्रोसेस काफ़ी सिंपल रहता है मेरा, मैं आपको बता देता हूँ। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देखिएगा जो बाबू मेरा WhatsApp नंबर जो डला है वही फ़ोनपे या Paytm नंबर भी है, उस पर आप बारह सौ निन्यानवे रुपये जो भी चार्जेज है वो फ़ोनपे या Paytm करके आप WhatsApp पे स्क्रीनशॉट जो है वो भेज दीजिएगा। आपको क्लासेस में, क्लासेस का जो ग्रुप है उसमें ज्वाइन कर दिया जाएगा। और एक बात बता दूं, रही बात सर क्लासेस कैसे लगा करेगी, तो अभी तक मैं आपको बता रहा हूँ civil engineering के सिक्स सेमेस्टर में भी अपने पास बहुत स्टूडेंट है, फोर्थ सेमेस्टर में भी है। बेटा आपकी जो क्लासेज है गूगल मीट पे लगा करती है और एकदम तरीके वाइज, ऐसे नहीं है कुछ भी, एकदम तरीके से भाई इतने बच्चे पढ़ा के सिविल ब्रांचेज में हर गवर्नमेंट कॉलेज में अगर आप जाओ, और मैं बता रहा हूँ मैक्सिमम गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहा हूँ, प्राइवेट कॉलेज में जो भी टॉपर स्टूडेंट है सिविल ब्रांच में, वो आपको बताए या ना बताए, वो मान लो मेरा ही स्टूडेंट है, ठीक है। तो इसलिए मैं सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको एडमिशन लेना है तो आप एडमिशन लीजिए, मन करके लो यार, ऐसी बात नहीं है, सर ने ज़्यादा चार्जेस भी नहीं रखा, अब इससे ज़्यादा आप खुद सोचिएगा। तो यही सारा अपडेट है और मैंने आपको ज्वाइनिंग प्रोसेस बता दिया। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फ़ोन पे Paytm नंबर डला है, आप दोनों में से कुछ एक स्क्रीनशॉट पे करके स्क्रीनशॉट आप मुझे WhatsApp कर दीजिएगा, नंबर डला है WhatsApp का, आपको ग्रुप में ज्वाइन कर लिया जाएगा। और फिर ऐसे समझो जब आपका चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस को क्लासेस ग्रुप में आपको कंप्लीट जो है नोटिफिकेशन मिल जाएगा, क्लासेस की क्या टाइमिंग होगी, कितने बजे आपको लिंक मिलेगा और कैसे ज्वाइन होना है। तो इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को यहीं खत्म करता हूं। I hope आप सभी बच्चे मैक्सिमम स्ट्रेंथ में ज्वाइन होंगे। मिलते हैं next video, next update, next pattern के साथ। जो भी अपडेट होगा मैं सभी बच्चों तक रखने की कोशिश करूंगा। Bye all of you, I hope हमारे सारे बच्चे ठीक होंगे।